Supreme Court ने यह सारी हमारी मांगें को ठुकरा दिया है अप्रेल की गर्मी के बीच देश में लोकसभा चुनाफ की सियासी गर्मी ने पारा बढ़ा दिया है और इसी वीच Supreme Court ने भी चुनाफ को लेकर एक सूप्रीम फैसला सुना दिया है कोट ने कहा है कि डेश में चुनाब इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन यानि की EVM से ही होंगे बैलिट पेपर से नहीं साथ ही कोट ने कहा है कि EVM से वीवी पैट स्लिप की 100% क्रॉस चेकिंग भी नहीं होगी शुक्रुबार को सुप्रीम पोर्ट ने इन मामलों से जुड़ी तमाम याचिकाए खारिश करती है मामले पर सुनवाई करने कुए जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दिपांकर दत्ता ने कहा कि हमने प्रोटोकॉल और टेक्निकल इश्यूस पर विस्तार से चर्चा करने के बाद ही एक मत से फैसला दिया है इस केस में सुनवाई के दौरान क्या-क्या हुआ आप फुद याचिका करताओं के वकील प्रिशान भूशन से सुनिये हम लोगों का यह कहना था कि यह इवियम जो है इन में एक प्रोग्रामबल मिमरी होती है क्योंकि सिंबल लोडिंग करी जाती है और इसलिए इनको मैनिपुलेट किया जा सकता है अगर आप कोई उसमें का मैलिशस प्रोग्राम डाल दें और इस वज़े से यह जरूरी है कि जो वीवी पैट है उसका पूरा पेपर ट्रेल का आउडिट होना चाहिए सारे वीवी पैट स्लिप्स को काउंट करना चाहिए और क्योंकि वीवी पैट में भी काला शीशा लगा दिया गया था तो इस को जो प्रिंट होती है वोटर के हाथ में दे कर और उसको उसमें बैलिट बॉक्स में डाल कर और उसकी काउंटिंग कर ली जाए इसके बाद प्रिशान बूशन ने बताया कि सुप्रीम कोट ने इस मामले में फैस्ता सुनाते हुए क्या तर्क दिये वो भी सुनिये सुप्रीम कोट ने ये सारी हमारी मांगें को ठुकरा दिया है और ये बोला है कि अच्छा इलेक्शन कमिशन इसको एक्जामिन करें कि सारे बैलिट पेपर्स पर अगर हम बार कोट डाल दें तो उसकी फिर मेकैनिकली मशीन से काउंटिंग हो सकती है कि नहीं इसको एक्जा करी जाती है उसको कम से कम पैंतालिस दिन तक सील करके रखा जाए और चुनाओ के बाद कम से कम पैंतालिस दिन तक रखा जाए जिससे कि अगर को इलेक्शन पेटिशन फाइल होती है कोई उसकी कोर्ट मांग करता है तो उसको देखा जा सके तीसरी बात उन्होंने ये बोल करने का नंबर टू या नंबर थ्री केंडिडेट दर्खास दे सकता है और उसको फिर एक टेक्निकल टीम एक्जामन करेगी लेकिन उसका खर्चा उस केंडिडेट को देना होगा जो उसकी मांग करता है यह कहके उन्होंने यह सारी पेटिशन दिस्पोज आफ करें दरतल सुप्रीम कोट ने इस पूरे मामले में लंबी संवाई के बाद जब फैसल सुनाया तो दो एहम निर्देश दिये पहला सिंबल लोडिंग प्रोसेस को पूरा होने के बाद सिंबल लोडिंग यूनिट को सील करें और 45 दिन के लिए स्टोर करें दूसरा नतीजे आने के बाद अगर दूसरे या तीसरे नमबर पर आए किसी कैंडिडेट को गरबड़ी का शक है तो उस साथ दिन के अंदर शिकायत करें EVM के अंदर माइक्रो कंट्रोलर की मेमरी की जाच इंजिनियर्स के टीम करें वरिफिकेशन प्रोसेस का खर्च रिकायत करने वाला कैंडिडेट उठाएगा और अगर वाकई EVM में गरबड़ी पाए जाती है तो उस कैंडिडेट का दिया गया खर्च उसे वापस दिया जाए इसके लावा सरवोच अदालत ने चुनाव आयो को भी दो एहम निर्देश दिये हैं पहला इलेक्ट्रोनिक मशीन से पेपर स्लिप के गिंती के सुझाव का परिक्शन करें दूसरा पता करें कि चुनाव निशान के अलावा हर पार्टी के लिए बार्पोर्ट भी हो सकता ह सुप्रेम कोर्ट ने माना कि बिना सोचे समझे चुनाव के तरीकों पर सवाल उठाना, EVM को लेकर बेतु की बयात बाजी करना साथी सिस्टम पर सवाल उठाना बेवजा शब को बढ़ावा देता है आम जन को इस से बचना चाहिए, साथी जिम्मदार पदों पर बैठे लोगों को इस तनहा की भ्रांतियां पहलाने से बचना चाहिए नमस्कार